नमस्कार सभी को, body fluid and circulations के ग्यारह नंबर के पार्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत, मोस्ट welcome. आज आप और हम लोग Heart sound पर चर्चा करेंगे। हृदय ध्वनियां क्या होती हैं, ये Heart sound क्यों उत्पन्न होती हैं, ये कितने प्रकार की होती हैं, ये किन कारणों से ओरिजिनेट होती हैं, इन बिंदुओं पर चर्चा आज आप और हम मिलकर साथ में करेंगे। तो सबसे पहले आप Heart sound की डेफिनेशन क्या दे सकते हैं, Heart sound के बारे में क्या बता सकते हैं, इस पर चर्चा होती है। तो कार्डियक साइकिल के दौरान कार्डियक साइकिल के दौरान अपने हृदय में कुछ साउंड उत्पन्न होती है, अपने हार्ट में कुछ साउंड उत्पन्न होती हैं, इन्हीं साउंड को Heart sound के नाम से जाना जाता है। तो ये जो हार्ट में कार्डियक साइकिल के दौरान, कब कार्डियक साइकिल के दौरान हार्ट में उत्पन्न होने वाली साउंड Heart sound कहलाती है। क्या क्लियर लिख दिया, कार्डियक साइकिल के दौरान हार्ट में उत्पन्न होने वाली साउंड Heart sound मुख्य रूप से कहलाती है। ये Heart sound निम्न प्रकार की होती है। नंबर एक, देखिए, फर्स्ट Heart sound, फर्स्ट प्रथम हृदय ध्वनि, प्रथम हृदय ध्वनि। इस जो फर्स्ट Heart sound होती है इसमें लब की साउंड सुनाई देती है। कैसी सुनाई देती है? लब की साउंड सुनाई देती है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब अपने को कोई प्रॉब्लम होती है तो आप और हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर मुख्य रूप से स्टेथोस्कोप के द्वारा हार्ट पर या लेफ्ट साइड में मुख्य रूप से स्टेथोस्कोप को रखता है और मुख्य रूप से कुछ ध्वनियों को सुनने की कोशिश करता है। क्या तो यही वास्तव में मुख्य रूप से ये जो ध्वनि है इन साउंड को वह सुनने की कोशिश करता है कि ये साउंड किस प्रकार की सुनाई दे रही है। तो फर्स्ट जो Heart sound होती है जिस जिसमें लब की साउंड सुनाई देती है, एल यू डबल बी, क्या एल यू डबल बी की साउंड सुनाई देती है। ये साउंड मुख्य रूप से कब सुनाई देती है? जब Tricuspid and bicuspid, tricuspid और बाइकैस्पिड वाल्व क्लोज्ड होते हैं, बंद होते हैं, उस दौरान जो ध्वनि सुनाई देती है उसी ध्वनि को मुख्य रूप से क्या कहा जाता है? फर्स्ट Heart sound कहा जाता है। और इसमें लब की ध्वनि मुख्य रूप से सुनाई देती है। तो पहली heart sound. Second second heart sound, ये जो सेकंड Heart sound होती है इस साउंड में मुख्य रूप से डब की साउंड सुनाई देती है। और ये कब सुनाई देती है, ये कब सुनाई देगी वास्तव में मुख्य रूप से ये जो ध्वनि है यह sound semilunar valve semilunar valve के क्लोज्ड होने पर सुनाई देती है। देखिए फर्स्ट Heart sound में क्लियर कहा गया कि लब की साउंड सुनाई देती है, यह ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व के बंद होने पर सुनाई देती है। तो आपको यह पता होगा कि ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व कहां पाए जाते हैं, क्या राइट ऑरिकल और नीचे का भाग होता है राइट वेंट्रिकल, तो उनके बीच में मुख्य रूप से थोड़ा सा मैं इमेजिनेशन डायग्राम बना के बता रहा हूं। देखिए आप, ये देखिए यहां जो वाल्व है, ये जो वाल्व है, ये ये जो पोर पाए जाते हैं, यहां जो वाल्व पाए जाते हैं, ये क्या है? रावा, आपको बताया होगा, ध्यान होगा। ये क्या है? लावा, आपको ध्यान होगा। Right auriculo ventricular aperture, left auriculo ventricular aperture. इस पर तीन वाल्व पाए जाते हैं, तीन वाल्व पाए जाते हैं जिन्हें ट्राइकैस्पिड वाल्व कहा जाता है, ट्राइकैस्पिड वाल्व कहा जाता है। और यहां जो वाल्व पाए जाते हैं इन्हें मिट्रल वाल्व या बाइकैस्पिड वाल्व कहा जाता है। जब ये वाल्व बंद होते हैं, ये वाल्व मुख्य रूप से कब बंद होंगे? जब वेंट्रिकल, जब वेंट्रिकल मुख्य रूप से कैसा होगा?
सिस्टोल फेज में आएगा। वेंट्रिकल जब सिस्टोल फेज में आएगा तो ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व बंद होते हैं, तो उस समय फर्स्ट Heart sound सुनाई देती है और उस फर्स्ट Heart sound की ध्वनि एल यू डबल बी जैसी मुख्य रूप से महसूस होती है, लब जैसी महसूस होती है। तो पहली first heart sound. Second heart sound जो होती है यह सेमीलुनर वाल्व के बंद होने पर मुख्य रूप से सुनाई देती है। सेमीलुनर वाल्व के बंद होने पर मुख्य रूप से सुनाई देती है। सेमीलुनर वाल्व कहाँ पाए जाते हैं ये देख लीजिए। आपको ये पता है ये क्या चीज है, इसको पल्मोनरी अयोटा कहा जा रहा है, मैंने इन शॉर्ट में लिख दिया पल्मोनरी अयोटा। ये क्या है, सिस्टेमिक अयोटा है। इस सिस्टेमिक अयोटा पर, इस प्लेस पर मुख्य रूप से जो वाल्व पाए जाते हैं जिन्हें सेमीलुनर वाल्व कहा जाता है, अर्धचंद्राकार होते हैं। ये वाल्व जब बंद होते हैं, ये वाल्व जब बंद हो, जब वेंट्रिकल सिस्टोल होगा तो इसमें भरा हुआ ब्लड इसमें जाएगा। अब ब्लड कहीं वापस ना आए वेंट्रिकल डायस्टोल के दौरान, वेंट्रिकल डायस्टोल के दौरान ब्लड कहीं नीचे वापस ना आए, इस वजह से मुख्य रूप से इस प्लेस पर वाल्व पाए जाते हैं। इन वाल्वों को ही क्या कहा जाता है, सेमीलुनर वाल्व कहा जाता है। जब ये वाल्व मुख्य रूप से बंद होते हैं, जब ये वाल्व बंद होते हैं तो उस समय मुख्य रूप से डब की ध्वनि सुनाई देती है। इसी को क्या कहा जाता है, सेकंड Heart sound के नाम से जाना जाता है। तो स्वाभाविक ये तो किस प्रकार से ध्वनि सुनाई देती है, देखिए एल यू डबल बी, फिर ये क्रम सुनाई देगा, फिर सिंपल पॉज यानी विश्राम अवस्था क्या आएगी, विश्राम ध्यान होगा, कार्डियक साइकिल पड़ा होगा, पॉइंट फोर सेकंड के लिए जॉइंट डायस्टोल होता वही है। फिर से आपकी कौन सी सुनाई देगी, लब, फिर कौन सी सुनाई देगी, डब। इस प्रकार से मुख्य रूप से ये Heart sound सुनाई देती है। तो ये Heart sound होती है। फिर आती है थर्ड नंबर की Heart sound. कौन से नंबर की, थर्ड नंबर की Heart sound आती है। ये जो फर्स्ट और सेकंड जो Heart sound है, मुख्य रूप से फर्स्ट और सेकंड ट्राइकैस्पिड बाइकैस्पिड वाल्व के खराब होने पर, यदि ये वाल्व किन्हीं कारण से खराब हो जाते हैं तो मर मर की साउंड सुनाई देती है। ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व के खराब होने पर मुख्य रूप से एक साउंड सुनाई देती है। उस साउंड में आवाज कैसी आती है, मर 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 की ध्वनि सुनाई देती है। इसमें मुख्य रूप से क्या होता है, वाल्व या तो पूरी तरह से बंद नहीं हो पाते हैं। इस मर मर की आवाज में मुख्य रूप से क्या इंडिकेशन डॉक्टर के द्वारा लगाया जाता है, या तो वाल्व पूरी तरह से मुख्य रूप से ट्राइकैस्पिड और बाइकैस्पिड वाल्व बंद नहीं हो पा रहे, या मुख्य रूप से सिकुड़ गए हैं, क्या या वाल्व क्या हो गए, सिकुड़ गए। तो इस दौरान मुख्य रूप से मेडिसिन के कारण या ऑपरेशन के दौरान मुख्य रूप से डॉक्टर इनको सही कर देता है। तो ये साउंड कौन सी कहलाती है, मरमर की, जो खराब होने पर मुख्य रूप से सुनाई देती है। फिर थर्ड Heart sound आती है। थर्ड Heart sound मुख्य रूप से क्या होती है? यह बहते पानी जैसी सुनाई देती है। कैसी सुनाई देती है, इसको जरा मैं मिटा रहा हूं, देखिए स्क्रीनशॉट ले लिया करें। देखिए थर्ड Heart sound दो ही ध्वनियां होती हैं ये वाली, लेकिन मुख्य रूप से किन्हीं कारण से, मतलब वो इनकी ट्वेंटी हर्ट्ज आवृत्ति होती है, इस वजह से थर्ड और फोर्थ ध्वनि को बा मुश्किल से डॉक्टर सुन पाते हैं, आप और हम लोग तो सुन ही नहीं पाते हैं। यह ध्वनि मुख्य रूप से कैसी होती है? बहते पानी जैसे पानी बहता है ना, उस प्रकार की ध्वनि, बहते पानी जैसी साउंड सुनाई देती है। बेंट, और ये कब सुनाई देगी? जब वेंट्रिकल के भरने के दौरान। क्या? वेंट्रिकल के वेंट्रिकल के भरने के दौरान सुनाई देती है। उसी ध्वनि को क्या कहा जाता है? थर्ड Heart sound के नाम से जाना जाता है। आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, पानी जिस प्रकार से बहता है, पानी जिस प्रकार से बहता है वह ध्वनि जो सुनाई देती है उसी को क्या कहा जाता है? थर्ड Heart sound कहा जाता है। और इसमें मुख्य रूप से क्या ब्लड बहेगा, इसमें ब्लड फ्लो होगा, ब्लड कब फ्लो होगा? वेंट्रिकल भरते हैं उस दौरान, यानी ऑरिकल से वेंट्रिकल में ब्लड आता है तो उस दौरान मुख्य रूप से जो ध्वनि सुनाई देती है उसी ध्वनि को क्या कहा जाता है? थर्ड Heart sound के नाम से जाना जाता है। अब आती है फोर्थ Heart sound. ये फोर्थ Heart sound मुख्य रूप से क्या होती है? ऑरिकल सिस्टोल के दौरान, ऑरिकल सिस्टोल के दौरान वेंट्रिकल में रक्त तेजी से जाने पर, ऑरिकल सिस्टोल के दौरान वेंट्रिकल में ब्लड के तेजी से जाने पर यह साउंड सुनाई देती है। इसमें हिजिंग, इसमें हिजिंग साउंड, अब ये कोई म्यूजिक में साउंड होती होगी, इसमें हिजिंग साउंड सुनाई, हिजिंग जैसी कोई म्यूजिक में साउंड होती होगी, वह ध्वनि मुख्य रूप से क्या कहलाती, फोर्थ Heart sound कहलाती ऑरिकल सिस्टोल के दौरान। स्वाभाविक अभी मैंने बताया ऑरिकल सिस्टोल होगा तो ऑरिकल में बला भरा हुआ जो ब्लड होगा वह वेंट्रिकल में फ्लो होने लगेगा, तो उस दौरान जो साउंड उत्पन्न होती है वह हिजिंग साउंड उत्पन्न होती है, उसी को फोर्थ Heart sound के नाम से जाना जाता है। लेकिन थर्ड और फोर्थ Heart sound की जो आवृत्ति होती है वो ट्वेंटी हर्ट्ज होती है। कितनी होती है विशेष तौर पर जाना जाए, third and fourth heart sound की आवृत्ति ट्वेंटी हर्ट्ज होती है। इस वजह से इसको आसानी से नहीं सुना जा सकता, इस वजह से थर्ड और फोर्थ Heart sound को आसानी से नहीं सुना जा सकता। तो ये मुख्य रूप से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद ट्वेल्व नंबर के पार्ट में, इसके बाद मुख्य रूप से जो ट्वेल्व नंबर का पार्ट आएगा उसमें आप और हम लोग ब्लड प्रेशर, बी पी, रक्त दाब पर मुख्य रूप से चर्चा करेंगे।